हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, वेलकम टू माय चैनल। अभी एक बहुत कोइंसिडेंस हुआ, अभी जैसे मैं ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहा था, तुरंत अभी 10 सेकंड पहले एक कॉल आया मेरे पास कि हेलो सर, मैंने आपके वीडियोस यूट्यूब पे देखे हैं, मेरा महाराष्ट्र में गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया। मैंने पूछा भी नहीं कौन सा कॉलेज मिला, कितना स्कोर था, क्योंकि इतना खुश था वो बच्चा और इतना अच्छे से उसने मतलब इतना प्यार से ग्रैटिट्यूड दिखाया कि मुझे लगा कि उसका सपना पूरा हो गया। That is the end of it. मतलब ऐसे बच्चे जो मिस आउट कर जाते कॉलेज, मेरी थोड़ी सी मदद से उनको कॉलेज मिल जाए तो इससे ज़्यादा खुशी की कोई और बात नहीं होती। I I can not stop smiling. चलिए मुद्दे पे आते हैं। मैंने सोचा था बहुत गुस्से में ये वीडियो स्टार्ट होगा क्योंकि मुझे इस सवाल से बहुत चिढ़ है, can I crack NEET if I start studying now. ये सवाल देख रहे होगे और बहुत बच्चों के दिमाग में आता है और मेरे दिन मेरे इनबॉक्स भरे होते हैं इस मैसेज से, इसलिए जानबूझ के आयरॉनिकली मैंने यही टॉपिक चूज किया आज के लिए वीडियो बनाने के लिए। ठीक है, मुझे इस सवाल से सबसे ज़्यादा चिढ़ इसलिए है क्योंकि जिस इंसान को अपने ऊपर भरोसा नहीं है वो क्या ही कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करेगा, वो क्या ही कॉम्पिटिशन में स्टैंड कर पाएगा। देखो मेरी बातें बहुत कड़वी लग सकती है आपको, बट बेटा तुम्हें एग्जाम निकालने के लिए मेरी वैलिडेशन की जरूरत नहीं है। ठीक है, मेरे एक फिजिक्स टीचर हुआ करते थे, उन्होंने मुझसे ऐसे बोला था तुम्हारा इस जन्म में सिलेक्शन नहीं होगा, एंड आई रेस्पेक्ट हिम. ऐसा नहीं है कि मैंने उनकी बात को ऐसे ईगो पे ले लिया, नहीं, I thought I will prove him wrong and I did prove him wrong and वो खुश हो गए। मैं भी यही चाहता हूं कि मेरी कड़वी बातों को आप लो और मुझे गलत प्रूव करो। ट्रस्ट मी, आपके घर वालों के बाद कोई सबसे ज्यादा खुश होगा तो मैं ही होऊंगा। ठीक है, तो दोबारा कोई स्टूडेंट मेरा मुझसे यह सवाल नहीं पूछेगा या इनफैक्ट किसी से नहीं पूछेगा अगर आप अपनी थोड़ी इज्जत करते हैं, अगर आपके अंदर थोड़ा भी सेल्फ रिस्पेक्ट और डिटर्मिनेशन। मेरा काम है आपको रास्ता दिखाना। बिल्कुल आप दुनिया का कोई भी एंट्रेंस एग्जाम क्रैक कर सकते हैं अगर आप सेल्फ डाउट ना रखें। ये वैलिडेशन आपको खुद से पूछनी चाहिए, क्या आप में वो जज्बा है जिससे आप एक डॉक्टर बन पाएंगे? अगर है तो आप तैयारी कीजिए, अगर नहीं है तो कुछ और कर लीजिए, अपना और दूसरों का समय बर्बाद मत कीजिए। चलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ये एक डिटेल्ड वीडियो है और इस डिटेल्ड वीडियो को आप फॉलो कीजिएगा तो आपका एंट्रेंस एग्जाम क्रैक हो जाएगा। ठीक है, अगेन तब होगा जब आप इसको फॉलो करेंगे और जब आप अपने सेल्फ रेस्पेक्ट को रखेंगे, अपनी इंटीग्रिटी को रखेंगे और जो प्रॉमिस आप अपने से करेंगे, खुद से करेंगे, उसको फॉलो करेंगे। दो दिन का जोश और फिर खुश हो गए तो खत्म हो गया। ये आखिरी ट्रेन है आपकी, मैंने बहुत बार बोला ये आखिरी ट्रेन आपकी, ये आखिरी वाली है और ये मिस हो गई तो लग जाएंगे आपके। ठीक है, एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि सपोज मैं बोल दूं कि नहीं नहीं तुम तो अभी पढ़ के नीट नहीं निकाल सकते हो, तो बाकी neet 2022 एग्जाम तक क्या आप मूंगफली छिलेंगे?
एग्जाम ही दोगे ना भाई, तो क्यों ये सवाल पूछना कि can I crack NEET if I start studying now? आप पूछो कि सर मुझे कैसे पढ़ना चाहिए, मुझे neet निकालना ही निकालना है, ये पूछो, मैं इसका जवाब दूंगा। आप पूछो कि सर बायो में क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, मैं इसका जवाब दूंगा। सर ये पूछो कि आपके आ, पेपर अटेम्प्टिंग स्ट्रैटेजी कैसे होनी चाहिए, मैं उसका जवाब दूंगा। आप पूछो कितने घंटे पढ़ने चाहिए, मैं उसका जवाब दूंगा। आप पूछो टू do list कैसे बनानी चाहिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और इस video में मैं उनका ही जवाब दे रहा हूं। सो video शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया, और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हम शुरू कर पाए। कर दिया? चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैं आपको इस video में पूरा का पूरा टाइम टेबल बताने वाला हूं। मैं आपको इस video में पूरा का पूरा आ, आपको सब्जेक्ट वाइज प्लानर बताने वाला हूं। थोड़ा लंबा video होगा बट इसको एज it is follow कीजिएगा। अगर आप इस video में आधे घंटे अपना इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एटलीस्ट इतना इंश्योर कीजिएगा कि इस आधे घंटे जो आपने इन्वेस्ट किया इससे आपके neet में 50 से 100 नंबर मार्क्स कम से कम बढ़ गया है, तभी इस video का कोई फायदा है, नहीं तो इस video का कोई फायदा नहीं है। चलिए तो हम टाइम टेबल्स की बात करेंगे और दूसरा हम बात करेंगे कि आपका क्या रिसोर्स लिस्ट होना चाहिए, आपको कौन-कौन सी किताबें चाहिए, आपको कौन सा टॉपिक कैसे पढ़ना चाहिए। तो एक बहुत डिटेल और इलस्ट्रेटेड video है ये, इसमें आपको सारी चीजों के जवाब दे देंगे, ठीक है। हम जो बात कर रहे हैं अभी, हम 100 डे स्टडी प्लानर की बात कर रहे हैं। 100 दिन की बात करेंगे, 100 दिन के बाद में बाद में देखा जाएगा, ठीक है। अभी कुछ चीजें हमें पता है, क्या चीजें हमें पता है कि अगर आप 100 दिन पूरे दृढ़ निश्चय के साथ खुद पे भरोसा करके काम करते हैं तो आपके डॉक्टर बनने का सपना कोई नहीं छीन सकता आपसे, राइट। इसी नोट पे शुरू करते हैं, ठीक है। तो भैया सबसे पहले मैं बताता हूं कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको डेली टू do list बताऊंगा और मैं आपका अटेंडेंस बॉट लेके ये फीडबैक लूंगा। मैं आज के जनरेशन में मैंने देखा है कि कन्विक्शन बहुत कम है, जब तक कोई पीछे नहीं पड़ता आप पढ़ते नहीं हो, ये मैंने देखा है ये, ठीक है। तो इसके लिए कोई बात नहीं, थोड़ा अगर मुझे पीछे पढ़ना पड़ेगा, मुझे बैंडविड्थ बढ़ाना पड़ेगा, मुझे अपनी टीम को थोड़ा एम्फेसाइज करना पड़ेगा, तो मैं ये करने के लिए तैयार हूं। तो हम अटेंडेंस बॉट आपके लिए ले आए कि आपको आवरली अपडेट देना पड़ेगा भैया कि आपने ये वाला काम किया जो मैंने बोला, आपने ये वाला काम किया जो मैंने आपको बोला, आपने ये वाला काम किया जो मैंने आपको बोला। तो ये आपको इस Telegram Channel पे मिल जाएगा और आवरली प्रॉम्प्ट भी आपको मिलेंगे जिस पे आपको क्लिक करके बताना है कि आपने किया या नहीं किया। अब झूठ बोलोगे तो भाई उसका तो मेरे पास कोई उपाय नहीं है चेक करने का। तो अगर आप खुद से ऑनेस्ट रहेंगे और इस प्रॉम्प्ट से ऑनेस्ट रहेंगे और बाकी बच्चों को आप देखेंगे तो आपको निश्चय मिलेगा, आपको लगेगा कि दूसरे बच्चे भी कर रहे हैं तो मुझे भी कर लेना चाहिए, ठीक है। प्लस आपको हम एक क्लोज मेंटरशिप ग्रुप में भी डालेंगे। अब ये मेंटरशिप देखो यार, ये नहीं होगा कि मैं एक एक बच्चे से इंडिविजुअली बात कर पाऊंगा, मैं बहुत ऑनेस्टली बता पाता हूँ, ठीक है।
एक जनरल मेंटरशिप ग्रुप जहां पे रोज सुबह मैं थोड़ी आपको वॉइस नोट भेज दूंगा जिससे आपका पूरा दिन अच्छा जाए। थोड़ा मोटिवेशन का जरूरत पड़ता है मुझे, ये पता है, तो हम मैं कोशिश करूंगा कि Telegram Channel पे ही थोड़ा और इंगेजिंग बनाए, क्योंकि रोज यूट्यूब वीडियो बनाना डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया, T dot M E slash anand mani zero zero one. यहाँ पे आपको MIND MAPS, मेरे शॉर्ट नोट्स, की नोट्स, सिलेबस ट्रैकर, जो भी आपकी neet की तैयारी के लिए रिसोर्स है वो सब आपको इस नए वाले Telegram Channel पे मिल जाता है। चलिए अब आते हैं कि आपको neet की तैयारी शुरू करने से पहले क्या-क्या सामान चाहिए, ठीक है। सामान चाहिए क्या-क्या भैया? तो इवेंचुअली अगर आप ये सारी चीजें कंप्लीट कर लेते हैं तो आप neet exam Crack कर जाते हैं, ठीक है। तो इसमें पकड़ लो एक और चीज, 350 आवर्स का लेक्चर, ठीक है। ये हो सकता है 400 घंटे भी हो जाए, ये हो सकता है 300 घंटे में भी हो जाए, ठीक है। मैंने 350 आवर्स का मॉड्यूल बनाया है आप लोगों के लिए, ठीक है। सिलेबस ट्रैकर क्या होता है? एक एक्सेल शीट है जहां पे टॉपिक सब टॉपिक वाइज मैंने सिलेबस बना दिया, जिस पे आपको टिक लगाते जाना है जैसे जैसे आप कंप्लीट करोगे। इससे क्या होता है कि आपको कंप्लीशन रिपोर्ट मिलते रहता है। ये भी मेरे Telegram Channel पे आपको मिलेगा। 10,000 क्वेश्चन ये हम लोग शुरू करेंगे जब आप सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे और बीच बीच में भी करते जाएंगे। तो ये हम इफेक्टिवली अगले मंथ से स्टार्ट करेंगे, ट्वेंटिएथ मार्च से इसको हम स्टार्ट करने वाले हैं, जहां पे हम चैप्टर वाइज आपको टेस्ट भी कराएंगे, फुल सिलेबस भी टेस्ट कराएंगे, जो पिछले साल मैं कराता था Unacademy ऐप पे वो कराऊंगा, ठीक है। मिस्टेक नोटबुक आपको पता है क्वेश्चन के साथ के लिए रखना है आपको। टू डू लिस्ट ये हम डेली आपको Telegram Channel पे देंगे, ठीक है। रोज का टाइम टेबल आपको दिया जाएगा और चैप्टर वाइज वेटेज पे एक वीडियो आएगी, कौन से चैप्टर पे कितना वेटेज आता है, ताकि आप उसी सीक्वेंस में अपनी तैयारी स्टार्ट कर पाए। और स्टडी प्लान इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो this is your resource list that you require to crack the NEET entrance exam, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रोज का टारगेट जो है आपको अप्रोक्सीमेटली 10 घंटे बेयर मिनिमम रखना है। देखो यार, अब जो पाप की हो, कोई जादू तो होगा नहीं, समझो, ठीक है, कोई जादू तो होगा नहीं। जो बच्चा 2 साल से पढ़ रहा है, लेट से 3.5 घंटा वो बच्चा 2 साल से पढ़ रहा है, कोई बच्चा 1 साल से पढ़ रहा होगा, लेट से 5 घंटा वो 1 साल से पढ़ रहा है। अगर आपको उसको कंपनसेट करना है, तुम चलो बहुत एकदम आइंस्टाइन का बच्चा हो, ठीक है, फिर भी तुमको बेयर मिनिमम, ये तो बेयर मिनिमम है कि 10 आवर्स की टिकाना पड़ेगा अपना, है ना, बम्बी को एक जगह टिका के रखना पड़ेगा। ये नहीं कर पाओगे तो फिर डॉक्टर क्या ही बनोगे। डॉक्टर जब बनते हो इंटर्नशिप में 30-30 घंटे की पोस्टिंग होती है, मजदूरी वाला काम है डॉक्टर। तो अगर जब तुम अपने कंफर्ट में, घर के कंफर्ट में 10 घंटे नहीं बैठ सकते हो, तो क्या पोस्टिंग अटेंड करोगे तुम 20-20 घंटे की, 30-30 घंटे की, है ना। तो वो तो फिर पॉइंट ही नहीं है तुम्हारे लिए, ठीक है। तब तो प्रोफेशन ही गलत चूज करो। तो भैया तैयार हो 10-10 घंटे, इस सब पे मुझे अफर्मेशन आपका चाहिए, और जो बच्चे बोलेंगे मुझे मैं ये कर रहा हूं वो करेंगे, ठीक है। तो 10 घंटे तो आपको बेयर मिनिमम पढ़ना पड़ेगा, इससे कम तो गुजारा ही नहीं है, इससे इतना पढ़ने का क्षमता नहीं है तो भैया उठ के चले जाइए, ठीक है। तो 10 घंटे कैसे, 5 घंटे स्टडी टाइम होगा आपका, तीन घंटे प्रैक्टिस होगा और दो घंटे का रिवीजन होगा। इस तरह से आप बाइफर्केट करेंगे, ठीक है। मैं अपना टाइम टेबल दिखा देता हूं आपको। दो तरह के लोग होते हैं, देखो कोई नाइट आउल होता है जो रात में जग के पढ़ता है, कोई मॉर्निंग बर्ड होते हैं जो सुबह सुबह पढ़ते हैं, ठीक है। मैं अपने यूजी तैयारी के दौरान, जब मैं neet ug की तैयारी करता था, जब मैं एआईपीएमटी की तैयारी करता था, I was a night owl. But जब मैं अपनी पीजी की तैयारी करता था तो I was a morning bird. और दोनों चीजें मैंने फॉलो की है और मैंने रियलाइज किया कि सुबह उठने से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन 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 ये रोज अभी तुरंत अचानक से तो होगा नहीं। जो काम तुम पिछले बारह साल से, तेरह साल से, चौदह साल से कर रहे हो, वो अचानक से तो चेंज नहीं होगा, है ना। तो इसको ग्रेजुअली चेंज करो, मतलब कोशिश करो आप नाइट आउल से मॉर्निंग बर्ड बनने का, ठीक है। क्या है कि आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, आपकी तबीयत पे बहुत असर पड़ेगा, ठीक है। जैसे तुम रात में बहुत देर तक जागोगे, सुबह उठोगे तो पेट खराब रहेगा ना, बॉडी बायोलॉजिकल क्लॉक है बॉडी का, ठीक है। तो लोग कहते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो रात में पढ़ता था, बिल्कुल सही बात है, आप पढ़ सकते हो, अभी तुम जवान हो, तुम कर भी सकते हो, बट उसके हेल्थ इंप्लीकेशंस होते हैं और प्लस आपका दिमाग भी उसी तरह से फंक्शन करता है। तो अब धीरे धीरे, ओवरनाइट नहीं होगा, मैं आगे यही कह रहा हूँ कि तुम अभी ग्यारह बजे उठ रहे थे, अगले दिन तुम सात बजे उठोगे तो तुम्हारा पूरा दिन खराब हो जाएगा। तो अभी हम एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते, तो जो कर रहे हो वही करो, धीरे धीरे ट्रांजिशन शिफ्ट कर लेना। तो मैंने दोनों शेड्यूल अभी बना दिया आपके लिए, ठीक है। अगर आप नाइट आउल है तो आपके लिए एक अलग शेड्यूल है, अगर आप मॉर्निंग बर्ड है तो आपके लिए एक अलग शेड्यूल है। बट इवेंचुअली धीरे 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 उस शेड्यूल को अपने हिसाब से कस्टम करना, और ये नहीं कि मैंने अगर शेड्यूल बनाया तो आपको उस हिसाब से पढ़ना है, ठीक है। उस शेड्यूल को आप अपने लेक्चर के हिसाब से कस्टम कर सकते हैं। दस घंटे आपको पढ़ना है, मैंने एक टेम्पलेट आपको बता दिया कि भैया ये शेड्यूल का आपका टाइम है, आप अपना शेड्यूल भी उसके अकॉर्डिंगली बना सकते हैं। और धीरे धीरे कोशिश आपको ये करना है कि आप रात में जल्दी सो जाएं और सुबह जल्दी जग जाएं, ठीक है। ये दो काम आप अगर अच्छा कर लेंगे तो बहुत भला हो जाएगा आपके लिए। तो चलिए क्या क्या है, तो तीन पार्ट में आप डिवाइड कर लीजिएगा अपने रोज के टास्क को, ठीक है। और ये टाइम टेबल आप रोज ही बना सकते हैं, ऐसा नहीं कि अगर आज मैं सात से नौ पढ़ रहा हूं तो कल भी मैं सात से नौ ही पढ़ूंगा। देखो थोड़ा यूनिफॉर्मिटी होता है टाइम में तो आपका ब्रेन भी उस हिसाब से सेट कर जाता है कि अपने मेंटली प्रिपेयर रहता है कि मुझे ऐसा करना है, ठीक है। बट थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, ये नहीं कि सात का साढ़े सात हो सकता है, आठ हो सकता है, ये नहीं अरे यार मैं सात बजे पढ़ने नहीं बैठा, अब तो दो घंटा बर्बाद हो गया, अब तो मैं नौ बजे वाला ही टाइम फॉलो कर लूंगा। इसको प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं, ठीक है। तो ये नहीं कि जब मौका मिले तब पढ़ लो। अगर मान लो आपके शेड्यूल में आज कोई गेस्ट आने वाले हैं और तुम्हारे पढ़ाई के टाइम पे गेस्ट आ रहे हैं, तो तुम उसको कंपनसेट करके चेंज कर लो शेड्यूल। तो जो स्टडी टाइम है आप डेली चेंज कर सकते हो, ठीक है, डेली कंपनसेट कर सकते हो, है ना। तो ऐसा नहीं है कि वो फिक्स टाइम ही आपको फॉलो करना है, वो आपकी मर्जी है आप कैसे फॉलो करेंगे, ठीक है। तो लेक्चर टाइम, रिवीजन टाइम और प्रैक्टिस और इवैल्यूएशन में ये तीन पार्ट में आप अपना डिवाइड करेंगे टाइम, ठीक है। लेक्चर टाइम मैंने आपको बताया पांच घंटे, रिवीजन और प्रैक्टिस के लिए मैंने बताया बाकी के पांच घंटे आपको देने हैं, ठीक है। यूजुअली क्या होता है कि सिक्सटी परसेंट आपको रिवीजन और प्रैक्टिस के लिए देना चाहिए, बट अभी मैं फिफ्टी फिफ्टी इसलिए कह रहा हूं ताकि आप साथ के साथ पढ़ें और साथ के साथ रिवाइज करते रहें। चलो तो ये टाइम टेबल है। देखो मैं नाइट आउल था इसलिए मैं सुबह नौ बजे उठता था, ठीक है। नाइट आउल का मतलब ये नहीं होता कि दोपहर के एक बजे तक तुम सो, ठीक। तो मैं एकदम दस से एक पढ़ता था एक शिफ्ट में, तीन तीन घंटे का शिफ्ट करना, ठीक है। आप बोलोगे सर तीन घंटे तो मैं लगातार पढ़ ही नहीं पाऊंगा, अटेंशन स्पैन तो इंसान का पैंतालीस मिनट होता है, ठीक है। कैसे पढ़ते हैं तीन घंटे वो भी मैं अभी बताऊंगा आपको, ठीक है। क्या है, तो आप जैसे नौ बजे उठे, दस से एक का एक शेड्यूल मारा, दो से पांच का, ये दो से पांच वाला प्लीज फॉलो करना, दिन में सोने की कोशिश मत करना, ठीक है। याद रखिएगा इस टाइम में तो अगर सोने लगे तो लग जाएंगी तुम्हारी, ठीक है। ये एग्जाम टाइम है, इस टाइम में कभी नहीं सोना और इस टाइम में हमेशा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, इस टाइम में हमेशा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, ब्रेन को एनालिटिकली आपको स्ट्रांग करना है, ठीक है। तो कभी भी कभी भी चाहे दिन में उठो रात में उठो, एनालिटिकली ब्रेन को स्ट्रांग करना है और इस टाइम के लिए हिसाब से ब्रेन को तैयार करना है कि दो से पांच तो ब्रेन मेरा बिल्कुल नहीं सोता है, बिल्कुल एकदम हाइपर एक्टिव रहता है, ठीक है। फिर यहाँ पे तीन घंटे का एक शिफ्ट मारो और फिर यहाँ पे तीन घंटे का एक शिफ्ट मारो। देखो मैंने बैकअप में बारह घंटे इसलिए बोला है कि दस घंटे तुम बारह घंटे पढ़ोगे तो इफेक्टिव प्रोडक्टिविटी दस घंटे होगी, बीच में तुमको सुसु पट्टी सब लग जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए मम्मी बुला लेगी, मौसी बुला लेगी, कुछ ना कुछ होते रहता है, इसलिए मैंने बारह घंटे का आपको दिया है कि मान लो कि तुम बेयर मिनिमम टेन आवर्स तो करोगे ही करोगे। अब इसके हिसाब से आप अपना कस्टमाइज कर लो, क्या क्या चीज चेंज नहीं करोगे ये बता देता हूं। ये प्रैक्टिस टाइम चेंज नहीं करोगे, दो से पांच ही आपका प्रैक्टिस होना चाहिए। ये टाइम कोई भी बच्चा चेंज नहीं करेगा और इसी टाइम के हिसाब से अपना पूरा कोर्स मॉड्यूल तैयार करके रखेगा, ठीक है। ये टाइम बिल्कुल आप चेंज नहीं करेंगे जो प्रैक्टिस का टाइम है। बाकी सारे टाइम आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो और अपने हिसाब से चेंज करके सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, जो रात का टाइम होगा, जब भी आप सोने जा रहे हो, चाहे आप नाइट आउल हैं चाहे आप मॉर्निंग बर्ड है, तो रात का टाइम आप रिवीजन के लिए रखेंगे, ठीक है। सुबह का टाइम आप रखेंगे कुछ नया पढ़ने के लिए, रात का टाइम आप रखेंगे जो पढ़ा है उसको कंपाइल करने के लिए। तो बहुत सिंपल सा रूल मैं फॉलो करता था क्या, कि स्टार्ट अर्ली, ठीक है, बहुत सिंपल सा रूल है, ठीक है। सुबह की शुरुआत जल्दी कर दो, जब भी कर दो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दूसरा, फिनिश व्हाट यू स्टार्ट, मतलब अगर मैंने अपना टू डू लिस्ट बनाया है तो मैं उसको पूरा कंप्लीट करूंगा उस पर्टिकुलर टू डू लिस्ट को, ठीक है। और तीसरा, revise what you have studied. तो रात में, रात का टाइम जो भी आपने पढ़ा है आप उसको एसिमिलेट करेंगे। आप जो भी आपने पढ़ा है, जैसे प्रैक्टिस नोटबुक में बहुत सिंपल सा, जैसे सपोज मान लो कि तुमने लेक्चर ले लिए सुबह, ठीक है, दोपहर में प्रैक्टिस कर लिया, तो रात में तुम अपने मिस्टेक नोटबुक, लेक्चर या जो भी अगर रट्टाफिकेशन वाला कोई चीज था जिसका फ्लैश कार्ड बनाया था या कुछ कराया था, तो वो उसको सिर्फ देखोगे, आराम से बैठ के उसको देखोगे और आपको नींद आ जाएगी। याद रखिएगा, do not keep your phone where you are sleeping. बहुत सिंपल, तुमको प्रधानमंत्री तो आए नहीं हो कि तुम्हारा फोन ऑफ हो जाएगा तो दिक्कत आ जाएगी, है ना। सोने के टाइम आप अपना फोन अपने पास नहीं रखेंगे। आधा टाइम उसमें बर्दाश्त होता है, एक स्टार्ट किए कच्चा बादाम पे रील देखना और उसके बाद क्या चीज है भाई ये रील, मतलब इतना टाइम वेस्ट होता है, ठीक है। तो यही, तो ये वाला काम करोगे तब तो हो लिया, फिर तो कच्चा बादाम ही निकल जाएगा तुम्हारा, ठीक है। तो कभी भी जब आप सो रहे हैं फोन अपने पास नहीं रखेंगे। देखो हम लोग को मजबूरी होता है रखना, ठीक है, दुनिया भर का कुछ कुछ ऐसे आ जाता है लास्ट मिनट चीज, ठीक है। आप सोते टाइम फोन जमा कर देंगे और जब सोएंगे तो आप यही अपना रिवीजन और नाइट कैप लेके सोएंगे, ठीक है। चलो बहुत सही, आगे बढ़ते हैं। वेकअप टाइम अगर यही यही मैंने बोला था, देखो अब मैंने थोड़ा खास चेंज नहीं किया ना, देखो नाइन ए एम था, नाइन ए एम को मैंने बोला धीरे धीरे आप चेंज करके एट ए एम पे आ जाओ। ऐसा नहीं कि आपको सुबह पाँच बजे उठ के पढ़ना है, पढ़ सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। ये नहीं हो कि सुबह चार बजे उठने के चक्कर में पूरे दिन आप सोते रहे, ठीक है। दो चीज आपको ध्यान रखना है कभी भी शेड्यूल बनाने में कि आप जो प्रैक्टिस टाइम है, ठीक है, प्रैक्टिस टाइम है दो से पांच पी एम का, इस पे सोएंगे नहीं और इस पे दिमाग वाला काम करेंगे, है ना, ब्रेन एक्सरसाइज करेंगे, ताकि आपका ब्रेन उस टाइम पे सबसे ज्यादा एजाइल और एक्टिव रहे, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो, ये फॉलो भी कर सकते हो आइडियली, ठीक है। सुबह आठ बजे उठ जाओ, सात बजे उठ जाओ, साढ़े छह उठ जाओ, बट कोशिश करना कि जब आप उठो तो दिन के टाइम पे मत सो। अगर सोना भी है तो पंद्रह मिनट का आंख बंद कर लो, पावर नैप ले लो, लेकिन पावर नैप ऐसे नहीं कि पंद्रह मिनट का शुरू किया और दो घंटे खराटे मार के सो रहे हो, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो scheduling is very important, what food you are taking is very important, exercise आप कितना कर रहे हो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखो it is a battle of both physical and mental agility, ठीक है। अब मान लो कि मैं बुखार में एकदम तप रहा हूं, मान लो कि मैं बीमार पड़ गया एग्जाम से पहले, तो क्या ही मैं एग्जाम दे पाऊंगा, है ना। तो you have to be physically fit, you have to be mentally fit and you have to be emotionally fit. ये तीनों चीजें हैं, फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ और आपका पूरा ये दिमाग भी, स्मार्ट आईक्यू भी, तीनों चीज आपका एक्टिव रहना चाहिए। तो इसके लिए क्या कीजिए आप, तो आप अपने शेड्यूल में थोड़ा गैप रखिए, आप आंख बंद कर लीजिए, आप अपने आंख का ध्यान रखिए, आप अपने जितनी भी एनर्जी है उसको कंजर्व करके रखिए कि पढ़ाई में काम आ जाए, ठीक है। तो जैसे क्या किया कि मान लो कि शाम में एक बार कहीं बाहर निकल गया, है ना, दिन भर किताब नहीं देखना चाहिए, दिमाग खराब हो जाएगा, तो शाम में एक बार वॉक के लिए चला गया या दौड़ के लिए चला गया। Leisure time does not mean कि आप फोन पे चिपके हुए हो, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो आप ये टाइम भी अपने इनकॉर्पोरेट कर लीजिएगा कि भैया मैं दौड़ के आ गया, दौड़ोगे तो फ्रस्ट्रेशन निकल जाएगा, है ना। या मैंने पुशअप्स लगा लिए, पुशअप लगाओगे अगेन फ्रस्ट्रेशन निकल जाएगा, ठीक है। कहीं बाहर मैं बालकनी में निकल के वॉक ही कर लिया, सांस आ जाएगा। या कोई स्पोर्ट्स खेल लिया आधे घंटे, दिमाग खुल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक फिजिकल एक्सरसाइज का भी टाइम होना चाहिए, ठीक है। प्लस रात में और दोपहर में आप बहुत हैवी मील ना लें, ठीक है। अर्ली मॉर्निंग, मॉर्निंग आप बहुत जितना हैवी खाना खाना खाओ, एकदम ठूस के ब्रेकफास्ट कर लो, ठीक है। लंच लाइट कीजिए, ठीक है। जैसे हम लोग है ना बिहारी लोग एकदम चावल दाल एकदम भर भर के खा लेते हैं, ठीक है। तो एकदम चावल दाल नहीं खाना एकदम भर भर के, ठीक है। और डिनर भी आप अर्ली कीजिए, कोशिश कीजिए कि शाम में सात बजे आठ बजे के बाद ना खाएं आप कुछ, तो आपका बॉडी क्लॉक ठीक रहेगा। बॉडी क्लॉक ठीक रहेगा तो आपकी एफिशिएंसी ज़्यादा बढ़ेगी। आप तुम एक बेसिक सा चीज चलो ना, मेरे पास एक गाड़ी है, ठीक है, मान लो, ठीक है, अगर मैं उस गाड़ी का सर्विसिंग सही टाइम पे नहीं कराऊं तो उस गाड़ी का परफॉर्मेंस खराब हो जाता है। वही एकदम मस्त अगर मेरा गाड़ी सर्विस्ड है तो मक्खन चलेगा, है ना। तो बस वही वाली बात है, बॉडी को भी सर्विसिंग की जरूरत पड़ती है। तो ये टाइम टेबल आप फॉलो कीजिए, ठीक है। ये तो हो गया मोटा मोटी आपका टाइम टेबल। अब आपको सब्जेक्ट वाइज पढ़ना कैसे और कहां से पढ़ना है, अभी मैं जो चीज आपको बताऊंगा उसमें आपका एक रुपया का खर्चा नहीं होगा, ठीक है। तो चलो बायोलॉजी की बात करते हैं। बायोलॉजी को मैंने बोला था कि आप तीन फेज में डिवाइड करो। सबसे पहले अगर लेट ज्वाइन किया, Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया, सबसे पहले Telegram Channel ज्वाइन करो, क्योंकि सारा रिसोर्स आपको यही मिलता है। T dot M E slash Anand Mani zero zero, ठीक है। अब देखो बहुत सिंपल सा चीज़ है, तुम बायोलॉजी हमसे पढ़ो, फिजिक्स किसी से पढ़ो, केमिस्ट्री किसी से पढ़ो, बायोलॉजी भी किसी से पढ़ो, फर्क नहीं पड़ता। जिससे पढ़ रहे हो उसी से पढ़ो। पचास जगह मुंह मारोगे तो लग जाएंगे आपके, ठीक है। एक टीचर एक सब्जेक्ट, बहुत सिंपल रूल बनाइए, वन टीचर। और कहीं अगर आपको वन टीचर वन सब्जेक्ट नहीं मिल रहा तो वन टीचर वन बैच तो मिल जाए, ठीक है। मतलब वन बैच, एक बैच फॉलो कर लीजिए। जैसे आप हमारे देखेंगे कि फिजिक्स के दो टीचर हैं, बट दोनों सिंक में पढ़ा रहे, एक बैच से पढ़ा रहे हैं ना। हर इंसान का पढ़ाने का तरीका अलग होता है, ठीक है। ये नहीं कि कोई टीचर खराब है या कोई टीचर अच्छा है। आप एक टीचर पकड़िए और एक बैच फॉलो कीजिए तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, आपका यूनिफॉर्मिटी बना रहेगा। जैसे मान लो कि अगर मान लो किसी एक टीचर ने पढ़ा दिया इलेक्ट्रोस्टैट बहुत ज़्यादा, किसी एक टीचर ने करंट बहुत कम पढ़ाया, अब गलती दोनों टीचर में से किसी की नहीं है, नुकसान लेकिन आपका हो जाएगा, ठीक है। चल अब बात करते हैं बायोलॉजी आपको पढ़ना कैसे है, कैसे पढ़ना है बेटा बायोलॉजी। बायोलॉजी को मैं तीन फेज में डिवाइड करता हूँ, मैंने एक डिटेल वीडियो बताया है, मोटा मोटी मैं आपको इसमें बता देता हूँ, ठीक है। और बायोलॉजी पे एक चैप्टर वाइज वेटेज वाला भी वीडियो कल दे दूंगा, ठीक है।
चैप्टर नंबर बता देते हैं, तुम लोग तो उतना तो याद होगा ही। क्लास इलेवेंथ का कौन कौन सा chapter? Living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom, morphology of flowering plants, anatomy of flowering plants, mineral nutrition और प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। ये क्लास इलेवेंथ का है, ठीक है। ये चैप्टर्स को ना आपको किसी टीचर से पढ़ने की जरूरत है ही नहीं, किसी टीचर से पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये रट्टाफिकेशन वाले चैप्टर हैं। आप जितने अच्छे से अपने नोट्स बनाएंगे, जितने अच्छे से रिसोर्स को यूज करेंगे, वही आपका काम आएगा, ठीक है। बट फिर भी अगर तुमको एनसीईआरटी समझने में दिक-, दिक्कत आती है, इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन चाहिए, तो बहुत सिंपल सा तरीका बताते हैं इसका। इसका मेरा एनसीईआरटी रिव्यू देख लो, ठीक है। अब बोलोगे सर कहाँ मिलेगा? कोई भी चीज अगर नहीं मिल रहा है, मेरा नाम उसके पीछे लग जोड़ देना, ठीक है। NCERT review doctor Anand Mani, पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है, यूट्यूब पर, ठीक। ये क्लास इलेवन का हो गया। क्लास ट्वेल्थ के कौन कौन से चैप्टर्स है भैया? Strategies of food production chapter number nine और chapter number mineral nutrition chapter number ten. NCERT review कीजिए, मैंने की नोट्स दिए हैं इसकी, ठीक है। इस की नोट्स को आप अपना बनाइए, ये नहीं कि इस की नोट्स का प्रिंट आउट निकाल लिया और इसको देखे ही नहीं। नहीं भैया, आप अपने नोट्स बनाइए इन चैप्टर्स के, फेज वन के आप खुद से नोट्स बनाइए यूजिंग माई की नोट्स, ठीक है। तो आपको आसानी होगी। और कोशिश कीजिएगा इन चैप्टर्स के टेबल, फ्लो चार्ट, साइंटिस्ट का नाम अलग, डेट अलग, रट्टाफिकेशन वाली चीजें अलग अलग कॉलम में हो। आपका ब्रेन अच्छे से प्रोसेस करता है जब चीजें अलाइंड हो। तो इसको बना के आप रख लीजिए और इसको डेली या वीकली रिवाइज कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि धीरे धीरे बैक ऑफ द हेड आपके दिमाग में चला जाएगा, ठीक है। मुझे प्लांट किंगडम नहीं आता था, मुझे बायोलॉजी क्लास में नहीं आता था, मैंने पांच छह बार तुम लोग को पढ़ाया और मुझे अब याद हो गया, ठीक है। तो वही आपको भी याद हो जाएगा, ठीक है। देखते रहोगे, नेमोनिक्स फोर्स फीड करके याद करोगे तो कभी जिंदगी में याद नहीं होगा, ठीक है। नेमोनिक्स अनपढ़ लोग का काम है, ठीक है। तो नेमोनिक्स वेमोनिक्स की जरूरत अभी आपको नहीं पड़ेगी, जब तुम आप फार्माकोलॉजी पढ़ोगे वहां कोई उपाय नहीं, वहां पे नेमोनिक्स का जरूरत पड़ेगा। यहाँ नेमोनिक्स की आपकी कोई जरूरत नहीं है, तो आप आराम से देखते जाओ, देखते जाओ, देखते जाओ, धीरे धीरे आपको याद हो जाएगा। बट ऐसे नोट्स बना लो फेज वन के कि आपका दो पेज या तीन पेज से ज्यादा का नोट्स नहीं हो, ठीक है। और इसी नोट्स को आप रोज पलटा के रिवाइज कर लो। तो मान लो कि एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, दस चैप्टर हैं, तो दस चैप्टर को पूरा रिवाइज करने में भी या पूरा पलटाने में भी आपको डेढ़ से दो घंटा ज्यादा ना लगे। ट्वाइस अ वीक ये कर लो और धीरे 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 पांच दस बार आप पढ़ोगे, आपको अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। फेज टू के लिए क्या करना है बेटा? फेज टू के लिए डिटेल्ड एनसीईआरटी रिव्यू मैं करा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा समझ में भी आ जाए, है ना। इसमें बस एक चैप्टर बच गया है, वो आप कर लीजिए। डिटेल एनसीईआरटी रिव्यू, इसमें एनसीईआरटी हम बिल्कुल डिटेल में करते हैं, ठीक है। प्लस नोट्स आप बना लीजिए अगेन, यहाँ पे भी नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में हम दे भी रहे हैं Telegram Channel पर, उसको बस आप अपना बना लीजिए। कौन कौन से चैप्टर फेज टू में आते हैं? फेज टू में आपके चैप्टर्स आ जाते हैं, जैसे बायोमोलिक्यूल्स हो गया, नहीं बायोमोलिक्यूल्स मत डालो फेज टू में। फेज टू में चैप्टर आपके एनिमल टिश्यू आ गया, कॉकरोच आ गया, अगेन फ्रॉग नहीं है आपके सिलेबस में, ठीक है, तो रोना मत, ठीक है। एनिमल टिश्यू आ गया, कॉकरोच आ गया, फिर उसके बाद आपका रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म क्लास ट्वेल्व का chapter one, sexual reproduction flowering plant chapter two, उसके बाद आपका इवोल्यूशन चैप्टर सेवन, और उसके बाद आपका थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन इकोलॉजी वाले चैप्टर्स आ जाते हैं फेज टू में, ठीक है। इन सब के डिटेल एनसीईआरटी रिव्यू मैंने ऑलरेडी करा दिए हैं, ठीक है। आप अपने पेज पे इसको कर सकते हैं, फिर से बोलोगे तो फिर से भी करा देंगे, बट कोशिश करो यार पहले इसको कंप्लीट कर लो। तुम मेरा एक्सपर्टीज किसी और चीज़ में यूज कर सकते हो, मैं सेम ही एनसीईआरटी घिसते रहूंगा तो हो लिया, है ना। तो ऐसे आप कर लीजिएगा। फेज थ्री में बाकी सारे चैप्टर्स आ जाते हैं जिसको हम डिटेल में पढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। तो मंडे से, मंडे से आपकी ह्यूमन फिजियोलॉजी थ्री डी में स्टार्ट हो रही है सुबह साढ़े आठ बजे, ठीक है, इसी चैनल पे हो रही है। तो मंडे से ये शुरू कर दो, ये आपका चलता रहेगा, ठीक है। ह्यूमन फिजियोलॉजी करा देंगे, फिर प्लांट फिजियोलॉजी करा देंगे, फिर जेनेटिक्स करा देंगे, फिर सेल बायो ऑलरेडी एक बार कराया, फिर से करा देंगे, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी करा देंगे। तो ये जो कोर टॉपिक्स या कॉन्सेप्ट वाले चीज़ें, इसको जैसे मैं करा रहा हूँ डिटेल में वो करते जाओ। इसके लिए आपको टीचर की जरूरत है, इससे आपकी पूरी बायोलॉजी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपको करना है पीवाईक्यू, बहुत सिंपल। अब बोलोगे सर कितने साल का करें, रेलेवेंट यार, बेवकूफ़ तो हो नहीं तुम, तुमको दिख जाएगा एनसीईआरटी में है या नहीं है। जो एनसीईआरटी में नहीं है वो इरेलीवेंट है, जो एनसीईआरटी में है सॉरी वो रेलेवेंट है। तो रेलेवेंट पीवाईक्यू थर्टी थ्री ईयर्स के कर जाओ, जो लग रहा है आउट ऑफ सिलेबस उसको हटा दो, एग्जाम्पलर कर लो। प्लस मेरी एक किताब है बायोलॉजी कॉन्क्वेस्ट, अगर आपके पास फिंगर टिप्स है पहले से या कोई भी प्रैक्टिस की किताब है तो उसको रख लो, फिर खरीदने की जरूरत नहीं। अगर नहीं है तो बायोलॉजी कॉन्क्वेस्ट किताब आप लीजिए। इन तीनों का आपको अब सार निकालना है, आप पहली बार सॉल्व करो आपके सॉल्व हो जाएगा। अब आपको इसमें कोई भी क्वेश्चन अच्छा लग रहा है या किसी क्वेश्चन में लगा कि तुम फंस गए हो, या किसी क्वेश्चन में लगा कि तुमको नहीं आता, या किसी क्वेश्चन में लगा कि तुम बाद में भूल जाओगे, इसको आप अपने मिस्टेक नोटबुक में रख दो। ये मिस्टेक नोटबुक एग्जाम के आखिरी दस दिन में आपको बहुत हेल्प करेगा। मैंने एक टाइम था जब तीन घंटे में पूरी एनसीईआरटी हम रिवाइज करते थे because of this mistake notebook that I use to keep. तो ये मिस्टेक नोटबुक आप रखिए और इस मिस्टेक नोटबुक को आप पूरा भर दीजिए। जितनी ज़्यादा ये मिस्टेक नोटबुक आपकी भरेगी उतना ज़्यादा आपके neet के नंबर बढ़ेंगे, ठीक है। इस तरह से आप बायो में फुल मार्क्स ला सकते हैं, कोई और तरीका नहीं है। प्लस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगा, मैं बायो का टीचर होकर ये बात बोल रहा हूँ, बायो को सबसे कम टाइम देना बेटा।
याद रखिएगा। बायो आपका एक महीने में भी ठीक हो सकता है, ठीक है। अप्रैल में भी आओगे मेरे पास तो बायो हम ठीक कर देंगे, ठीक है। तो बायो के लिए लोड नहीं लेना है। आप बायो के लिए मुझे 100 घंटे दोगे, मैं पूरा बायो आपका चकाचक कर दूंगा, इंक्लूडिंग क्वेश्चंस कह रहा हूँ, ठीक है। फोकस आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री पे होना चाहिए, ठीक है। ह्यूमन फिजियोलॉजी बस मेरे साथ कर लो, वो थ्री डी में अभी मंडे वाले से जो स्टार्ट हो रहा है साढ़े आठ बजे, और आपका पूरा बायो कंप्लीट हो जाएगा। केमिस्ट्री की बात करें, केमिस्ट्री में तीन पोर्शन होता है, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, ठीक। इनऑर्गेनिक बिल्कुल एनसीईआरटी रिव्यू आप कर लो, बिल्कुल चल रहा है आपका, ठीक है। मैं शशि सर और शिखा मैम को बोलूंगा एनसीईआरटी रिव्यू इनऑर्गेनिक का आपको पूरा करा दे, ठीक है। ऑर्गेनिक में एनसीईआरटी के साथ थोड़ा डिटेल में आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। तो एनसीईआरटी को सपोर्ट लेके, जैसे फेज टू में हम करते हैं, डिटेल्ड लेक्चर्स आप देखेंगे, ये भी आपको टीचर्स यहाँ करा रहे हैं, आपको बस इनके लेक्चर्स कर लेने हैं, बाकी दिमाग ही नहीं लगाना, ठीक है। फिजिकल में थोड़ा और डिटेल में आपको जाना पड़ेगा, प्लस फिजिकल के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ेगी। यहाँ पे टीचर आपको जितना हेल्प करेगा उतना हेल्प आपको खुद को भी करना पड़ेगा बाय प्रैक्टिसिंग। मैथ्स वाला चीज़ है यहाँ, ठीक है। तो जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा आपका फिजिकल होता जाएगा। तो अगेन आप आंख बंद करके Shikha ma'am and Shashi sir को फॉलो कर लीजिए, ठीक है। कोई लोड ही नहीं होगा तुमको, ठीक है। और मंडे से एक और नए केमिस्ट्री के अमेजिंग टीचर आ रहे हैं, तो मैं फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक तीनों में बंटवारा कर दूंगा और आपका केमिस्ट्री फटाफट फराटे तरीकेदार तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। यहां भी आपको पीवाईक्यू प्लस एग्जाम्पलर। अब बोलोगे सर हमें जेई मेंस के क्वेश्चन करने चाहिए नहीं करने चाहिए, मत करो, ठीक है, अभी मत करो, अभी बेसिक्स पे रहते हैं, ठीक है। पहले एक स्टेप वन कंप्लीट कर लेते हैं, बाद में कुछ और करना होगा तो कर लेंगे, अभी फिलहाल इतना कर लो। प्लस हंड्रेड प्रैक्टिस क्वेश्चन हर चैप्टर का, ठीक है। अब ये प्रैक्टिस क्वेश्चन किसी भी किताब से कर सकते हो, नहीं तुम लोग कर पाओ किताब से तो हम लोग दे देंगे प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको कराने के लिए, ठीक है। ये प्रैक्टिस क्वेश्चन मेरी टीम आपको दे देगी, अगर आप किताब से नहीं कर सकते कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको केमिस्ट्री के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन चाहिए। पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर तो फटाफट करते जाओ, ठीक है। पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर का भी डिटेल वीडियो हम बना देंगे, बट I don't think कि आपको पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर के सारे वीडियोस देखने चाहिए, है ना। रिविजन के टाइम में काम आ जाता है, बट मुझे पता है कि अगर सौ में से सत्तर क्वेश्चन मेरे से बन जाने हैं तो मैं सत्तर क्वेश्चन का क्यों एक्सप्लेनेशन देखूंगा, मैं उन्हीं तीन तीस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देखूंगा ना जो मुझसे नहीं बन रहा, तो उसको उस तरह से यूज करना, ठीक है। टाइम बचाना है आपको, आपको टाइम बचाना इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलो फिजिक्स पे आते हैं। फिजिक्स का तो यार देखो, जब तक मेहनत नहीं करोगे, जब तक भागना बंद नहीं करोगे, ठीक है, तब तक नहीं होगा।
आपको फिजिक्स ऐसा नहीं है कि समझ नहीं आती, आपको फिजिक्स से डर लगता है। बहुत सिंपल है, तुम्हारे दिमाग में बैठ गया कि मेरे से न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होगा, मेरे से मैथमेटिकल कैलकुलेशन नहीं होगा, और उसकी वजह से तुम अपाहिज हो जाते हो। I have one of India best physics teacher, Viraj sir से जिन बच्चों ने पढ़ा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। भाई वो मक्खन समझाता है वो आदमी, मतलब मैंने देखा, मतलब अमंग माई पूरी team he is one of the best teachers over there, ठीक है। तो क्या समझाता है वो आदमी, तुम देखोगे उसके एनालॉजी इतने अच्छे क्लियर कॉन्सेप्ट हैं। मुझे हीट एंड थर्मोडायनामिक्स नहीं आता था, मैं ऐसे एक लेक्चर, मैं मेरी आदत है यार यूट्यूब पे मैं किसी का भी लेक्चर उठा के देखता हूँ और मुझे समझ में आने लगा, ठीक है, जो मैंने पिछले दस साल में नहीं समझा, तो तुम्हें तो आ ही जाएगा समझ में। तो फिजिक्स पे सबसे ज्यादा दो, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मेरे क्लास में, मेरे बैच में देखता हूँ सबसे कम ध्यान जो बच्चे हैं वो फिजिक्स पे ही देंगे। तो भाई कैसे काम चलेगा? फिजिक्स के बिना आपका neet नहीं निकल रहा, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। तो या तो लड़ो या मर जाओ, बहुत सिंपल सा चीज है, ठीक है। तो करना तो पड़ेगा ही। कैसे करोगे भैया? बेसिक मैथ्स थोड़ा सा आता है, बेसिक मैथ्स पे एक वीडियो है इसी चैनल पे, basic maths by Viraj sir खोजना, ठीक है, आपको मिल जाएगा। इसकी डीपीपी भी मैंने दी है। बेसिक मैथ्स अपने फिक्स कर लो और फिर डेली लेक्चर लगा लो। अपना दिमाग लगाना ही नहीं है, कुछ और करने की जरूरत नहीं, जितना हम करा रहे हैं उतना कर लीजिए, आपके फिजिक्स में 120 से ऊपर नंबर आ जाएंगे अभी भी। बट जितना बोल रहे हैं हम उतना कीजिए, आप जितना होमवर्क दे रहे हैं उतना कीजिए, तभी आएगा। ये नहीं किए तो इस वीडियो का ही पूरा मकसद बेकार है। तुम क्या करोगे, 500 550 पे अटक जाओगे और फिर रोगे सर मेरे 30 मार्क्स से मेडिकल कॉलेज रह गया। कोई फायदा नहीं है ना, 30 मार्क्स से रहे चाहे 300 मार्क्स से रहे, कॉलेज तो आपको नहीं मिल रहा आपके सपनों का। प्लस इस साल नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज किए हैं, तो कोशिश करो थोड़ा भी क्लोज पहुंच जाओगे तो आपका काम हो जाएगा। तो ये जरूर कर लेना, ठीक है। तो डेली लेक्चर आप इसकी लगाइए, ठीक है। टाइम आपको रोज का मिल जाएगा टू डू लिस्ट में, ठीक है। टू डू लिस्ट फॉलो कीजिए, एक चैनल लीजिए और इसको फॉलो कीजिए। देखो यार यहाँ पे फ्री में आपको सब कुछ मिलता है, क्यों कहीं और भागना, क्यों कहीं और जाना, सब कुछ एक ही जगह आपको यहाँ मिल जाता है। सबसे इरेगुलर टीचर तो हम ही है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री क्लास तो आपके हमेशा रेगुलर चलती है। बायो का आपको मैंने सॉल्यूशन बता ही दिया, क्या जरूरत है कहीं और जाने की और कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करने की। आप एक चैप्टर विराज सर से कंप्लीट करो और आपसे सवाल ना बने तो आप छोड़ दो, बट एक चैप्टर तो कंप्लीट करो अच्छे से, तीन दिन में तुम्हारा फुस हो जाता है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो ये टू डू लिस्ट आपको अगेन यहाँ पे भी सेम पीवाईक्यू प्लस एग्जाम्पलर। अब मुझे पता है कि फिजिक्स का पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर आपसे खुद से नहीं बनेगा अभी, ठीक है। तो इसके लिए भी आपके लिए हम प्रैक्टिस कराएंगे और क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच सीखेंगे। तो इसमें आपको ये पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर की भी क्लास करनी जरूरी है। देखो फिजिक्स में मैं कह रहा हूं जरूरी है क्योंकि आप देखोगे कि एजुकेटर कैसे पेपर सॉल्व कर रहा है, आप भी वो टेम्परमेंट डेवलप करोगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी डेवलप करोगे। सिर्फ फॉर्मूला रट लेने से फिजिक्स सॉल्व नहीं होगा, तो ये काम आपको करना है। फिजिक्स आपने ठीक कर लिया, मैं आपको गारंटी देता हूं बायो की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं रुकेगा। ये मैं हर बार बोलता हूं और आज तक किसी ने मुझे गलत प्रूव नहीं किया है, ठीक है। तो बायो की वजह से आपका कभी सिलेक्शन नहीं रुकेगा। तो इसको फिक्स करो, इसको फिक्स करो, इसको फिक्स करो, जैसे करना है करो, ठीक है। अपना Schedule बनाओ, मेरा Schedule फॉलो करो, मुझसे कुछ हेल्प चाहिए कमेंट सेक्शन में बताओ, लेकिन इसको फिक्स करो। और ये फिक्स तब होगा जब आप रेगुलर रहेंगे। 90% आप में से जो आज ये वीडियो देख रहे हैं वो तीन दिन के बाद फुस हो जाएंगे, फुस, समझ रहे हो? तीन दिन के बाद तुम कल क्लास देखना, मंडे की क्लास में मेरे बहुत सारे बच्चे आएंगे, ठीक है। उसके बाद ट्यूसडे के बाद सब फुस हो जाता है। तो यही होता है, हमेशा यही देखते हैं, ठीक है। तो तुम्हारा कंपटीशन है ही नहीं। जो बच्चे चार दिन रेगुलरिटी नहीं कर पाते हैं वो क्या ही कंपटीशन निकालेंगे। आ रही बात समझ में? तो ये ध्यान रखना। चलिए दो चीज और, चैप्टर वाइज क्वेश्चन बैंक हम ट्वेंटी मार्च से स्टार्ट कर देंगे। ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज बीस मार्च को आपका लॉन्च हो रहा है, जो टॉपिक वाइज सब टॉपिक वाइज वगैरह सब कुछ पूरा होगा, ठीक है। ऑलरेडी प्रेपलैडर वाला टेस्ट सीरीज क्या कहते हैं उसको, भर गया, मतलब बीस हजार बच्चे हम ले सकते हैं, तो उससे ज्यादा हम ले नहीं पाए, तो वो तो खत्म हो गया। यहाँ पे एक और ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज हम बीस मार्च को लॉन्च करेंगे। आप जिस दिन लॉन्च करेंगे उसी दिन सब्सक्रिप्शन ले लेना बेटा, नहीं तो फिर दिक्कत आ जाता है। मतलब वो दिक्कत है कि एक फिक्स बैंडविड्थ के लिए हम टेस्ट करा सकते हैं, ठीक है। तो जिस दिन करेंगे उसी दिन ले लेना, रोना मत। कोई भी टेस्ट सीरीज मेरा क्या होता है, एक दो दिन में खत्म हो जाता है, ठीक है, क्योंकि we take enrolment like twenty thousand student, twenty five thousand student, तो दो दिन के बाद मिलता ही नहीं, तो दिक्कत हो जाती है आपको। तो प्लीज बी फोकस और दो दिन में ये ले लेना। मैं मुझे लगता है दस मार्च को इसका सेल स्टार्ट हो जाएगा और बहुत सस्ता रहेगा ये, मतलब चार सौ पाँच सौ रुपये का ही रहेगा, ठीक है। हम आपके लिए सबसे सस्ता जुगाड़ रखते हैं। चल, टेस्ट सीरीज का इसलिए हम पैसा लेते हैं, एक बहुत रीजन आता है ये, जब मैं इतना कुछ फ्री में दे सकता हूँ तुमको टेस्ट सीरीज भी फ्री में दे सकता हूँ, बट फ्री की चीज़ों की तुम कदर नहीं करते हो, कंसिस्टेंट नहीं रहते हो, तो इसीलिए टेस्ट सीरीज का मैं पैसा लेता हूँ, क्योंकि मुझे पता है प्रैक्टिस करना क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट, राइट। चल, तो ये मैंने आपको पूरा वन स्टॉप सॉल्यूशन बता दिया। Are you willing to join the hundred day club? Join करना चाहते हो टेलीग्राम पे फॉलो करो, सिंसियरली फॉलो करो, नहीं तो मैं लात मार के निकालूंगा अपने Telegram Channel से अगर अटेंडेंस रोज नहीं लगाओगे और मेरे हिसाब से नहीं चलोगे तो। अपना दिमाग घर पे छोड़ के आ जाइए, जितना हम बोल रहे हैं बस उतना कर लीजिए। ऐसा तो नहीं है मैंने एंट्रेंस एग्जाम नहीं किया किया मैंने किया भी है, पिछले तीन साल से बहुत लोगों का कराया भी है, तो ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है ना, किफ़ायती टीचर हैं तुम्हारे और मतलब विश्वसनीय टीचर हैं। अब मुझे जवाब दो, can you clear NEET if you start now? Comment section में जरूर बताना, can you clear NEET if you start now. और कोई बच्चा मुझसे दोबारा ये सवाल पूछ दिया ना तो लात खाएगा। On that note I am ending this video. Video पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, वीडियो को खूब सारा प्यार देना, खूब सारा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और मंडे साढ़े आठ बजे ह्यूमन फिजियोलॉजी दोबारा अब हम नहीं पढ़ा रहे हैं, बहुत बार ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ा दी है, ठीक है। साढ़े आठ बजे आखिरी बार पढ़ा रहे हैं, लाइव कर लेना, लिख के पढ़ाएंगे, थ्री डी में पढ़ाएंगे। ह्यूमन फिजियोलॉजी आपको मेडिकल कॉलेज तक काम आएगा, ऐसा ह्यूमन फिजियोलॉजी आपको पढ़ाएंगे। All the best, take care, bye bye and have a great day.
I will see you guys. Telegram channel अभी के अभी जाके ज्वाइन कर लो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर अभी तक नहीं किए हो तो। I will see you guys in the next video. Bye.